हेलो बच्चों, स्वागत है आप सबका एक बार फिर से Board Exam Study में। बच्चों, अगर आप क्लास ट्वेल्थ के विद्यार्थी और आप 2025 में एग्जाम देने जा रहे हैं तो ये क्लास आपके लिए बहुत ही ज्यादा अति आवश्यक है। बच्चों, आज के क्लास में हम लोग 12th Class Political Science के अध्याय वन से लेकर अध्याय थ्री तक जो है हम लोग Subjective Question को कवर करेंगे। आपको पता होगा जैसे कि एक हम लोग सीरीज कंप्लीट कर रहे हैं सभी सब्जेक्ट का, तो उसी तरह हम लोग जो है Political Science का एक से लेकर तीन तक इस अध्याय में अब तक जो लगातार जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, है ना, जो आपका हंड्रेड परसेंट दो हजार पच्चीस के एग्जाम में आने की संभावना, उन सभी प्रश्नों को बच्चों आज के क्लास में हम लोग कवर करने जा रहे हैं। तो बहुत ही मजा आने वाला है बच्चों। आपको जो है इस एक से लेकर तीन तक के चैप्टर में आपका एक भी प्रश्न बच्चों इस अगर इस क्लास को अगर पूरा कंप्लीट कर लेते हैं तो इससे बाहर आपको एक भी सवाल देखने को नहीं मिलेंगे, ठीक है। तो इसलिए इस क्लास को आपको पूरी तरह से एंड तक देखना है और आप सबका डिमांड भी था, है ना, इसी तरह हम लोग सभी सब्जेक्ट का कवर कर रहे हैं, ठीक है। तो चलिए इसको आपको हर हाल में याद करना और जो बच्चे आप लोग नए आए हैं चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड साथ साथ में अपने अपने फ्रेंड्स के ग्रुप वगैरह जहां भी है हर जगह आप लोग शेयर कर देंगे, ओके। और जो बच्चे अभी तक ग्रुप में नहीं ज्वाइन हो पाए आप इस नंबर पर एक बार जो हाई हेलो लिख करके सेंड करेंगे, आपको एक लिंक मिलेगा, उस लिंक पर क्लिक करके आपको जो ग्रुप को ज्वाइन करना nine one six two zero five five zero nine zero बच्चों ये आप लोग का है ना ग्रुप का नंबर है, ठीक है। तो चलिए बच्चों हम लोग स्टार्ट करते हैं। जैसे कि आपके स्क्रीन पे फर्स्ट क्वेश्चन आ गया बच्चों, देख पा रहे हैं, है ना। इसमें क्या कहा जाता है कि भारत में निर्वाचन आयोग का जो उत्तरदायित्व जो है किस पर है बच्चों। देखिए सबसे पहले निर्वाचन आयोग समझेंगे पहले। देखिए निर्वाचन आयोग क्या होता है, जो चुनाव जो कंडक्ट कराता है, है ना। तो इसी को हम लोग क्या है, देखिए भारतीय संविधान के द्वारा जो बच्चों क्या किया गया, एक सदस्य चुना गया जिसका नाम क्या है बच्चों, चुनाव आयोग रखा गया है। जिसका नाम क्या रखा, चुनाव आयोग रखा गया। और इसका स्थापना कब हुआ था बच्चों, है ना, उन्नीस सौ पचासी को हुआ था। और इसका कार्य क्या होता है कि जो है मतलब जो चुनाव कराता है, है ना, इसको जो शांतिपूर्वक, है ना, शांतिपूर्वक विभिन्न स्तर पर शांति स्वतंत्र रूप से और शांतिपूर्वक तरीके से जो बच्चों क्या हो, यानी चुनाव संपन्न कराने का इसका कार्य होता है। किसका, यानी चुनाव आयोग का कार्य होता है, ठीक है। और ये जो इसका उत्तरदायित्व जो बच्चों होता है, ये मुख्य आयोग चुनाव आयुक्त, इसमें क्या होते हैं, है ना, तीन सदस्य होते हैं जिसमें मुख्य चुनाव आयुक्त होते हैं और दो क्या अन्य चुनाव आयुक्त होते हैं। इसका कार्य किस, ये तीनों जो बच्चों इसका जो क्या उत्तरदायित्व होते हैं इस पर, ठीक है। तो ये चीजें आपको बहुत अच्छे से I hope मुझे लगता है कि आपको समझ में आ गया होगा। मैं फिर से आपको समझाने का प्रयास कर रहा हूं, देखिए ध्यानपूर्वक देखिएगा। भारत में चुनाव आयोग प्रक्रिया संपन्न करने के लिए भारत संविधान में एक क्या बनाया गया, एक सदस्य चुनाव चुनाव आयोग की गठन की व्यवस्था की गई है, है ना। जो चुनाव आयोग की गठन की व्यवस्था की गई है, जिसका प्रमुख कार्य क्या होता है कि विभिन्न स्तर पर स्वतंत्र रूप से शांतिपूर्वक तरीके से बच्चों चुनाव कराना या संपन्न संपन्न कराना, है ना, इसका कार्य होता है, ठीक है। किसका, चुनाव आयोग का कार्य होता है, ठीक है। इसी इस समय चुनाव आयोग तीन सदस्य है। चुनाव चुनाव आयोग में कितने सदस्य है, तीन सदस्य है, जो मुख्य चुनाव आयुक्त है और क्या हो जाएगा, दो अन्य चुनाव आयुक्त है। तो ये सभी आपको समझ में आ गया बच्चों। उम्मीद है कि ये चीजें आपको समझ में बहुत अच्छे तरह से आ गए होंगे। फर्स्ट क्वेश्चन पहला क्या था आपका, भारत में निर्वाचन आयोग का उत्तरदायित्व जो है किस पर है, तो ये पहला क्वेश्चन था आप लोग का। चलिए बच्चों अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं जो आपके स्क्रीन पे आ गया। निर्वाचन आयोग के दो कार्य लिखिएगा। देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एकदम चीजों को आपको समझते हुए चलना है, किसी प्रकार का आपको दिक्कत नहीं होगी, ठीक है बच्चों। अगर हम बात करते हैं निर्वाचन आयोग के दो कार्य, तो निर्वाचन आयोग के एक, एक अस्थायी क्या है, एक संवैधानिक निकाय है, इसके दो प्रमुख कार्य है। देखिए ये निर्वाचन आयोग क्या है बच्चों, एक संवैधानिक इकाई है, ठीक है, संविधान के तहत बनाया गया है इसको, ठीक है। अब देखिए इसमें दो होता है क्या, मतदान सूची तैयार करना, इसका कार्य क्या होता है, मतदान सूची तैयार करना, है ना, उसका चुनाव संपन्न कराना, यानी शांतिपूर्वक तरीके से जो है चुनाव संपन्न कराना किसका कार्य होता है बच्चों, चुनाव निर्वाचन आयोग का कार्य होता है, और ये इसका यानी मतदान सूची तैयार करना इसका कार्य होता है, ठीक है। तो ये चीज आपको समझ बहुत अच्छे से आ गया होगा बच्चों दूसरा नंबर क्वेश्चन का। अब हम लोग चलते हैं बच्चों तीसरा नंबर क्वेश्चन जो आपके स्क्रीन पे आ गया, ध्यानपूर्वक देखिएगा इस क्वेश्चन में क्या कहलाता है कि एका एकात्मक व्यवस्था से आप क्या समझते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चीजों को आपको समझते हुए चलना है, एकदम आराम से आप समझिएगा इसको। देखिए अगर हम बात करते हैं इसके बारे में तो बच्चों ये क्या है कि एकात्मक व्यवस्था राजनीतिक संगठन की एक प्रणाली है। ये क्या है, एक राजनीतिक संगठन की एक प्रणाली है। इस प्रणाली के जो है अंतर्गत या तो सरकार का केवल एक स्तर होता है या सरकार की इकाई केंद्र के अधीनस्थ होती है या केंद्र सरकार प्रांतीय स्थानीय सरकार के जो है आदेश पारित कर सकती है। ब्रिटेन, नेपाल एकात्मक व्यवस्था की सरकार है। देखिए आपको समझ में आ रहा है, एक, एक, एक क्या है, एक आपको देखिए बहुत आराम से आपको समझाएँगे, ये चीज आपको समझना है। यह क्या है, एक बच्चों आपको समझना है, है ना, कि एक, एक व्यवस्था राजनीतिक संगठन की एक प्रणाली है, है ना। एकात्मक व्यवस्था क्या है, एक राजनीतिक संगठन की एक प्रणाली है। इस प्रणाली के अंतर्गत या तो सरकार केवल एक स्तर का होता है या सरकार की जो कई केंद्र के अधीन होते हैं, है ना, जो कई केंद्र होते हैं इसमें, है ना, उसके अधीन होते हैं। या अगर बात किया जाए केंद्र सरकार प्रांतीय स्थानीय सरकार को आदेश पारित कर सकती है, है ना, जो प्रांतीय स्थानीय सरकार जो है केंद्र को जो बच्चे क्या कर सकता है, वो स्थानीय मतलब स्थानीय सरकारों को जो आदेश पारित कर सकता है, है ना। जैसे कि ब्रिटेन हो गया, है ना, नेपाल हो गया, इस सब में क्या है बच्चों, एकात्मक व्यवस्था की सरकार है, ठीक है। तो ये चीजें आप लोग बच्चों बहुत अच्छे से आपको उम्मीद है कि समझ में आ गया होगा। एकात्मक व्यवस्था से आप क्या समझते हैं, तो एकदम बिल्कुल आराम से आप इसको छाप सकते हैं, ठीक है। चलिए बात करते हैं एक दलीय प्रभुत्व व्यवस्था क्या है बच्चों, है ना, चीजों को आपको समझते हुए चलना है, है ना। इसका अगर बात किया जाए बच्चों तो ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है। देखिए निसंदेह एक दलीय प्रभुत्व प्रणाली का लोकतांत्रिक चरित्र खराब असर पड़ता है, है ना। एक दलीय प्रभुत्व व्यवस्था क्या है, अगर बढ़ते हैं इसके वजह से क्या सकता है, लोकतांत्रिक चरित्र पर बहुत बड़ा खराब असर पड़ सकता है। एक दलीय प्रभुत्व व्यवस्था से देश में जो है तानाशाही को बढ़ावा मिलता है। इससे क्या मिलता है बच्चों, तानाशाही को बढ़ावा मिलता है, है ना। जो डिक्टेटरशिप जो है मतलब स्थापित कर लेते हैं बच्चों कौन, अगर किसी का भी अगर सरकार, अगर कोई एक ही सरकार हो, एक दलीय का ही चाहे कोई भी पार्टी का हो, वो जो क्या कर लेते हैं, डिक्टेटरशिप अपना लेते हैं, यानी बच्चों वो तानाशाही की सरकार से चलते हैं, ठीक है। जो मनमानी करते हैं, जो चाहे वो कर लेते हैं, ठीक है। तो ये इसी को बच्चों क्या कहते हैं, एक दलीय प्रभुत्व व्यवस्था कहते हैं, जिसमें क्या ये जो है तानाशाही शासन को बढ़ावा मिलता है इससे, है ना। लोकतंत्र मूल्यों जैसे कि राजनीतिक स्वतंत्रता, समानता, विचारों की जो है बच्चों अभिव्यक्ति, दबाव, समूह की राजनीतिक गतिविधियों, प्रेस, मीडिया आदि की जो है बच्चों पूर्ण स्वतंत्रता में विश्वास नहीं करती है बच्चों। ये एक दलीय प्रभुत्व में इस तरह का होता है और वो सत्ता के, सत्ता के, सत्ता को लोगों पर जो है अपनी विचारधारा को थोपने का माध्यम बनाती है बच्चों। कौन, ये एक दलीय प्रभुत्व व्यवस्था की बात कर रहे हैं, ठीक है। तो ये जो है तानाशाह मतलब को तानाशाह को क्या करते हैं, ये बढ़ाते हैं कौन, एक दलीय प्रभुत्व व्यवस्था, ठीक है। चलिए हिटलर का नाम सुने है ना, तो वहां भी जो है ये तानाशाह का था, वो डिक्टेटरशिप बन गया था, ठीक है। वो जो चाहेगा वो अपने मन से करता था। तो यही एक दलीय प्रभुत्व व्यवस्था है बच्चों, ठीक है। बहुत अच्छे से आप लोग इन चीजों को समझ सकते हैं, तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, है ना। तो आगे देखिए बच्चों आपके स्क्रीन पे फाइव नंबर क्वेश्चन जो देख पा रहे हैं आप लोग, इसमें क्या कहता है बच्चों, इस क्वेश्चन में देखिएगा, इसमें क्या कहा जाता है कि भारतीय दलीय व्यवस्था पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखेगा। अगर भारतीय दलीय व्यवस्था की अगर बात किया जाए तो इसमें संक्षिप्त टिप्पणी आपको लिखना है। तो बच्चों सबसे पहले आपको करना क्या है इसमें कि आपको समझना है। देखिए बहुत आसान भाषा में हम इसको नोट करके लेके आए हैं। दुनिया के अन्य देशों की तरह जो भारत में दलीय व्यवस्था पाई जाती है, है ना, दुनिया के सभी मतलब कई इस तरह के इस तरह का जो है मतलब देश है जिसमें क्या है भारत में दलीय व्यवस्था जो है पाई जाती है। बहुत सारे देश ऐसे जहाँ जो है दलीय व्यवस्था पाई जाती है, है ना। उसके बाद अगर बात किया जाए भारत में बहुदलीय व्यवस्था अपनाई गई है। भारत में इस तरह का दलीय व्यवस्था है बच्चों, अपना भारत में बहुदलीय व्यवस्था अपनाई गई है। बहुदलीय व्यवस्था में गठबंधन यानी गठबंधन की सरकार बनने की गुंजाइश होती है। इसमें क्या होती है बच्चों, बहुदलीय व्यवस्था में गठबंधन की सरकार बनने की इसमें गुंजाइश होती है। भारत में लगभग 750 से अधिक जो है छोटे बड़े राजनीतिक दल है, है ना। जहां जो बहुत सारा अगर राजनीतिक दल होगा तो बच्चों वहां क्या होगा, यानी जो है मतलब क्या हो सकता है, यानी मतलब गठबंधन की सरकार बनने की जो बच्चों क्या होता है गुंजाइश होती है, ठीक है, जहां ज्यादा पार्टी होगी। उसके बाद बात किया जाए भारतीय दलीय व्यवस्था में तीन तरह के जो है दल है बच्चों। क्या है भारतीय दलीय व्यवस्था में कितने तरह के बल है, देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट चीजें आपको समझनी है, ठीक है। भारतीय दलीय व्यवस्था में जो तीन तरह की जो है दल है, जिसमें कौन हो जाएगा, राष्ट्रीय रा, राष्ट्रीय जनता दल हो जाएगा, उसके बाद राज्य स्तरीय आपका हो जाएगा, क्या हो जाएगा आपका राज्य स्तरीय दल हो, हो जाएगा, उसका क्षेत्रीय राजनीतिक दल, सभी तरह के जो राजनीतिक दल चुनाव लड़ते हैं। तो ये चीज आपको समझ में आ रहा है कि 750 से अधिक जो बच्चों क्या है यानी छोटे बड़े जो है क्या है यानी पार्टी अपना भारत में और दलियों के लोग जो है चुनाव चुनाव जीतकर विधायिका में अपना भूमिका निभाते हैं और राजनीतिक दल नागरिकों को जो है जागरूक करते हैं और अपने आ, मतलब क्या अपने राजनीतिक स्थायित्व पर प्रदान करते हैं। तो ये चीजें आपको बहुत अच्छे से समझना है। क्या है बच्चों ये देखिएगा, भारत में दलीय व्यवस्था पर एक संक्षिप्त टिप्पणी, तो दलीय व्यवस्था पर आपको समझ में आ रहा होगा, ये आप लोग का दलीय व्यवस्था के बारे में मैंने आपको बताया। अगर दलीय व्यवस्था रहेगा तो बच्चों वहां जो होता है क्या गठबंधन के गठबंधन की सरकार बनने की जो है गुंजाइश होती है, क्योंकि वहां जो बहुत सारे जो है पार्टियां होती है। देखिए तीन तरह के पार्टियां होता है, एक जो बच्चों क्या होता है एक राष्ट्रीय राजनीतिक दल होता है, एक राज्य स्तरीय होता है और एक क्या होता है क्षेत्रीय पार्टी होता है, ठीक है। तो ये सभी मिल मिल करके जो बच्चों यानी हाँ चुनाव लड़ते हैं और चुनाव चुनाव जीतकर विधायिका में अपना जो भूमिका निभाते हैं। तो ये चीजें आपको समझ में आ रहा होगा बच्चों। तो उम्मीद है कि ये फाइव नंबर क्वेश्चन आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। आप बात करते हैं question number next question six number question बच्चों आपके स्क्रीन पे, स्वतंत्रता से आप क्या समझते हैं। देखिए स्वतंत्रता क्या है, बहुत ही आसान है। ये देखिए स्वतंत्रता अंग्रेजी भाषा का शब्द है, शब्द है जो लिबर्टी का हिंदी रूपांतरण है, ठीक है, जिसका अर्थ क्या होता है बंधनों का अभाव या मुक्ति, है ना, बंधनों का अभाव या मुक्ति। स्वतंत्रता में व्यक्ति को अपनी जो है इच्छा अनुसार कार्य करने की छूट होती है। स्वतंत्रता का मतलब क्या, अपना जो अपना यानी अधिकार, यानी आपको जो मन करे अपना स्वतंत्र पूर्वक आप जो है कोई भी स्टेप ले सकते हैं, किसी तरह की भी जो कार्य कर सकते हैं, तो इसी को कहा जाता है स्वतंत्रता। जैसे कि हम लोग उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले हम लोग किसके गुलाम थे, भारत जो है था यानी अंग्रेजों के गुलाम था, हम लोग जो अंग्रेजों के अधीन थे, अंग्रेजों के गुलाम थे, ठीक है। लेकिन हम लोग को जब उन्नीस सौ सैंतालीस में पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस में आजादी मिली तो अपना जो हम लोग का राइट है, अभी हम लोग को जो मन कर रहा है वो हम लोग कर रहे हैं, है ना। लेकिन हाँ संविधान के दायरे में रह करके हम लोग कर रहे हैं, ऐसा नहीं कि हम लोग कुछ भी कर नहीं सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। लेकिन हम लोग को संविधान के दायरे में रह करके हम लोग अपना जो है मतलब क्या है, यानी आजादी ले सकते हैं। लेकिन पहले अगर हम लोग अंग्रेजों के गुलाम में थे तो हम लोगों को सही से किसी तरह की जो है फ्रीडम नहीं थी, किसी तरह की आजादी नहीं थी, ठीक है। चलिए तो ये चीजें आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया। सिक्स नंबर क्वेश्चन। अब देखिएगा बच्चों आगे आपके स्क्रीन पे एक दलीय व्यवस्था क्या है, इन चीजों को आपको समझना बहुत ही आसान क्वेश्चन है। अगर एक दलीय की बात किया जाए बच्चों तो जैसे कि आपको पता होगा जिस राजनीतिक व्यवस्था में जो केवल एक राजनीतिक दल हो उसे एक जो है दलीय व्यवस्था कहा जाता है, है ना। जिस राजनीतिक व्यवस्था में चाहे कोई भी क्षेत्र हो, चाहे किसी भी राज्य या किसी भी देश में हो, जो एक ही जो है पार्टी जो है बच्चों क्या हो, यानी एक ही पार्टी का जो सरकार होती है है ना, व्यवस्था कहा जाता है। और इस विश्व में सिर्फ़ भारत ही एकमात्र ऐसा देश नहीं है जो एक दल के प्रभुत्व से गुजरा है। देखिए जैसे अपना भारत जो है एक दलीय के प्रभुत्व से गुजरा था जब कब? उन्नीस सौ बावन से लेकर उन्नीस सौ सत्तावन, उन्नीस सौ सत्तावन से लेकर बासठ, बासठ से लेकर सड़सठ। तो इस तरह का क्या था बच्चों, तीन जो आम चुनाव लगातार जो है एक ही पार्टी जो है पूरे बहुमत के साथ जो है जीत रहा, जीत, जीत रहा, जीत रहे थे। वो तो कौन पार्टी थे बच्चों? तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस पार्टी थे, जो इसलिए जो है ये सिर्फ़ भारत ही ऐसा एक देश नहीं है जहाँ जो है एक दल प्रभुत्व से गुजरा है, विश्व के अनेक देशों में एक दल का जो है शासन एवं प्रभुत्व रहा है, है ना। तो ये सिर्फ़ भारत ही एक ऐसा देश नहीं है, ठीक है, बहुत सारे ऐसे देश है। तो इसके बारे में आपको समझ में आ गया बच्चों, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, है ना, बहुत अच्छे से उम्मीद है कि आप लोग को बहुत अच्छे से समझ में आ भी गया होगा, ठीक है। चलिए कोई नहीं, बहुत ही अच्छे से समझना है, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं होना चाहिए। देखिए एकल आधिपत्य दलीय व्यवस्था क्या है बच्चों, इन चीजों को आपको समझना है, है ना। एकल आधिपत्य दलीय व्यवस्था क्या है, अगर इसका बात किया जाए तो ऐसी व्यवस्था देश में जो कई पार्टियाँ होती है किंतु किसी एक बहुत विशाल पार्टी के पास सत्ता होती है, है ना। बहुत सारी पार्टियाँ होता है, किसी एक बहुत एक बहुत विशाल पार्टी के पास सत्ता होती है, अतः अन्य पार्टी सत्ता में भागीदारी नहीं कर सकती है। स्वतंत्रता के बाद केवल कांग्रेस पार्टी सत्ता में रही। उसी उसी तरह उन्नीस सौ बावन से लेकर सत्तावन से सत्तावन से मैंने बताया ना आपको, सत्तावन से बासठ, बासठ से सड़सठ के दूसरे आम चुनाव में, तीसरे आम चुनाव में विशाल बहुमत मिला था बच्चों। तो ये समझ में आ रहा है, इन अन्य पार्टियों इतने कमजोर थी कि वह कांग्रेस के प्रतियोगिता में करके सत्ता में भी नहीं आ सकते थे बच्चों, ठीक है। तो ये था, यानी इस तरह का जो बच्चों इसी को कहा जाता है बच्चों, इस तरह का जो शासन था इसी को बच्चों क्या कहा गया, एक दलीय, एक आधिपत्य दलीय व्यवस्था, यानी किसी एक पार्टी जो है लगातार जो है ज्यादा बहुमत से जो बच्चे जीतता आ रहा है, ठीक है, उसी को बच्चों क्या एक ए, एकल आधिपत्य दलीय व्यवस्था कहा जाता है, है ना। तो इस तरह का जो बच्चों है, आगे देखिएगा बच्चों आपके स्क्रीन पे क्वेश्चन नंबर नाइन जो आप देख पा रहे हैं, एक दलीय प्रभुत्व का अर्थ बताइएगा। बहुत ही आसान क्वेश्चन है जो मैंने अभी आपको बताया। देखिए अगर इसकी बात किया जाए तो साधारणतः देखा जाए कि बहुत बहुत ऐसे देश है जिसमें कई तरह के जो बच्चों पार्टियाँ होती है, बहुत तरह के पार्टियाँ होती है, किंतु किसी एक ही पार्टी या कई पार्टियाँ समूह के पास जो सत्ता होती है, शेष पार्टियाँ सत्ता में भागीदारी नहीं हो सकती है। जैसे कि आपको पता है स्वतंत्रता के बाद केवल कांग्रेस पार्टी ही सत्ता सत्ता में रही है, है ना। तो आपको पता है ना, जैसे भारत के अपना भारत जैसे आजाद हुआ तो कांग्रेस पार्टी का ही जो है सत्ता रहा उन्नीस सौ बावन, सत्तावन, सड़सठ तक, यानी कि तीसरे आम चुनाव में विशाल बहुमत मिला और अन्य जो है पार्टी इतनी कमजोर होती कि कांग्रेस का यानी साथ मतलब पीछा भी नहीं कर सकता था, ठीक है। तो ये था एक दलीय एक दलीय प्रभुत्व का अर्थ बच्चों। आई होप उम्मीद है कि समझ में आ गया होगा। आप निर्वाचन व्यवस्था में चार सुधार आप बताइएगा। आपसे अगर ओपिनियन लिया जाए, आपको अगर कहा जाए कि चुनाव आयोग का कोई चार जो आप यानी अपना सुझाव दीजिए जो उसमें सुधार लाने की जरूरत है। पहला तो अगर हम देते तो हम क्या बोलते बच्चों, है ना, कि ये जो मतलब ब्लैक पेपर से जो बच्चों क्या चुनाव मतलब कंडक्ट कराना चाहिए, ठीक है, ईवीएम को हटाना चाहिए, है ना। अगर आपसे अगर पूछते तो आप क्या ओपिनियन देते? देखिए अगर बात किया जाए तो क्या हो जाएगा, समानुपातिक प्रतिनिधित्व प्रणाली लागू किया जाना चाहिए, है ना। ये आप देखिए ध्यान से, पहला पॉइंट इसमें है ना चाहिए। इसमें इससे क्या होता है कि इससे राजनीतिक दलों को जो है मतलब उसी अनुपात में सीट मिलेगी जिस अनुपात में वह उन्हें वोट मिलेगी, ठीक है। तो ये करना है। दूसरा इसमें बच्चों क्या दिया जाता है, संसद और विधानमंडलों में जो महिलाओं के लिए एक तिहाई सीटों पर जो है क्या बच्चे आरक्षण मिलनी चाहिए, है ना। उसके बाद चुनाव में धन के प्रयोग रोक लगाने चाहिए, जो मतलब चुनाव प्रचार प्रसार के लिए जो इतना रुपया जो खर्च करते हैं, है ना, उस पर जो है कठोर से कठोर दंडायक जो है कानून बनना चाहिए, ठीक है। उसके बाद क्या चाहिए, अपराधी या अपरा, अपराधी प्रवृत्ति वाले व्यक्ति को जो चुनाव लड़ने के रोकना चाहिए, है ना। जो क्रिमिनल जिसका भी रिकॉर्ड देखा जाए तो क्रिमिनल रिकॉर्ड के अकॉर्डिंग उसको जो बच्चों यानी उसको क्या नहीं होना चाहिए बच्चों, उसको मतलब सीट नहीं मिलना चाहिए, ठीक है। तो ये हम लोग जो है अपना अपना ओपिनियन दे सकते हैं। निर्वाचन व्यवस्था निर्वाचन व्यवस्था में चार सुधार बताइए, तो ये चार सुधार है, ये अगर आपसे पूछेंगे तो आप बहुत आसानी से दे सकते हैं। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखिएगा बच्चों जो आपके स्क्रीन पे आ गया, दलीय प्रणाली के विभिन्न प्रकार के को लिखे हैं, है ना, जो दलीय प्रकार है उनके विभिन्न प्रकारों को आपको लिखना है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर इसका अगर बात किया जाए तो दलीय प्रणाली लोकतंत्र का आधार है, है हम लोग जानते अच्छे से लोकतंत्र का आधार ये जनता और सरकार के जो है बीच कड़ी मतलब कड़ी है। दलीय प्रणाली के तीन प्रकार के श्रेणी में आते हैं, एक दलीय है ना प्रणाली एंड द्विदलीय प्रणाली एंड बहुदलीय प्रणाली। तो ये आपका जो तीन दलीय प्रणाली है, तो बच्चों ये आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ गया होगा आई होप. अब हम लोग देखेंगे बच्चों, आगे देखेंगे क्या है वामपंथी दल से क्या तात्पर्य। देखिए वामपंथी का कार्य क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए वामपंथी दल वर्तमान स्थिति को बदलकर नई स्थिति लाना चाहता है, यानी वामपंथी दल का कार्य क्या होता है, जो वर्तमान की स्थिति अगर चल रही खराब तो इसको जो हटा करके यानी एक नए जो है बच्चों क्या नए नई स्थिति लाना चाहता है, इसी को जो है ताकि समाज के दुर्बल पिछड़े और शोषित दामित वो विभिन्न मतलब क्या विभिन्न वर्ग के कल्याण हो सके, है ना, जो कमजोर से कमजोर वर्ग है उसका जो क्या कल्याण हो सके। और दल सर्वा क्या हो जाएगा, सर्वहारा वर्ग के अधिनायक अधिनायकी लोकतंत्र में विश्वास करते हैं और यह जो है कम्युनिस्ट निजी पूंजी और पूंजी पूंजीपतियों को पूर्णतः जो है अनावश्यक और समाज के जो है बच्चों विरोधी मानते हैं और ये जबरन भी पूंजी पूंजीपतियों से हक छीनकर मजदूरों और क्या किसानों को देने के जो पक्षधर होते हैं। कौन करते हैं बच्चों ये कार्य, बच्चों कौन करते हैं, ये कार्य होता है किसका, यानी मतलब मैं आपको बता रहा हूँ वामपंथी दल का कार्य होता है, है ना, जो मतलब क्या होता है, यानी जो कमजोर लोग होते हैं उसको जो कमजोर वर्ग से आते हैं उनको जो बच्चों ये हक देते हैं, ठीक है, मजदूरों का हक, किसानों को जो है अपना हक देते हैं वामपंथी दल, वामपंथी दल की से ये तात्पर्य थे, ठीक है। तो ये वामपंथी दल बहुत ही आ, किसी भी जो है मतलब देश के लिए जो वामपंथी दल जो बहुत अच्छा है यानी कार्य जो है निभाते हैं, ठीक है। तो ये चीज आपको बहुत अच्छे से उम्मीद है कि समझ में आ गया होगा। आगे हम लोग देखते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर तेरह है, राजनीतिक दल सरकार में कैसे भागीदारी करते हैं, है ना, ये चीज आपको बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है ना। तो एकदम आराम से आपको समझते हुए चलना है। देखिए अगर हम बात करें किसके बारे में बात करेंगे, राजनीतिक दल सरकार में कैसे भागीदारी करते हैं, तो लोकतंत्र में राजनीतिक दल का एक आधार स्तंभ होता है। लोकतंत्र में क्या होता है, राजनीतिक दल का एक आधार होता है, एक स्तंभ होता है, जिसे हम लोग किला कह सकते हैं। तो लोकतांत्रिक देशों में जो सरकार के सफल संचालन के लिए जो है राजनीतिक दलों का होना आवश्यक होता है, है ना। सरकार को सफल पूर्वक जो है संचालन करने के लिए, है ना, चलाने के लिए एक राजनीतिक दलों का होना आवश्यक होता है। भारत में राजनीतिक दल सरकार में भागीदारी अनेक तरह से कर सकते हैं, जैसे सरकार बनाने के लिए जो सभी राजनीतिक दल चुनाव लड़ते हैं, है ना, सरकार बनाने के लिए जैसे सभी राजनीतिक दल चुनाव लड़ते हैं, सरकार जो है बनाकर राजनीतिक दल ही सरकार को चलाने का जो है काम करते हैं। जिसको हम लोग चुनाव जीत करके जिसको हम लोग भेजते हैं वही जो है क्या करते हैं बच्चों, सरकार चलाती है, है ना। चुनाव हारने के वाले राजनीतिक दल विपक्ष की भूमिका निभाती है। अगर सरकार अगर कोई सही काम नहीं कर रही है तो बच्चों विपक्ष का कार्य क्या होता है कि वो आवाज उठाए और उस कार्य को पूरा करने का जो है ये करे, ठीक है। तो वो जो है मतलब रिक्वेस्ट करते हैं, विपक्ष का काम होता है यानी सरकार को दिखाना, नजरिया दिखाना कि आप यहाँ जो है काम नहीं कर रहे हैं, ठीक है। राजनीतिक दल ही लोगों को जो है लोगों लोगों को सरकार को मशीनों से जोड़ते हैं और लोगों के, लोगों तक सरकार की योजनाओं को जो बच्चों यानी पहुंचाते हैं और राजनीतिक दल ही जो है जनता की इच्छा एवं आवश्यकता के अनुसार आवश्यकता को सरकार तक पहुंचाती है बच्चों। ये सारी चीज़ जो है बच्चों ये सरकार ही करते हैं, ठीक है? तो ये समझ में आ रहा है आपको? तो ये देखिए विपक्ष का बहुत बड़ा भूमिका होता है सरकार को चलाने के लिए, विपक्ष विपक्ष की बहुत बड़ी भूमिका होती है। जैसे कि अभी आपको पता है विपक्ष का नेता अभी कौन हो गया? राहुल गांधी हो गया, है ना? अभी सरकार भी जो किसकी है तो बीजेपी की सरकार है है ना? गठबंधन की सरकार ही है, एनडीए की सरकार है। तो इसका जो अभी बच्चों विपक्ष का कार्य क्या होता है उसको नज़रिया दिखाना, है ना? जहाँ कार्य नहीं हो रहा है वो सारा नज़रिया दिखाते हैं, ठीक है? तो ये कौन काम कर रहे हैं? राहुल गांधी काम कर रहे हैं। तो इसी को बच्चों हम लोग क्या बोलते हैं? राजनीतिक दल के राजनीतिक दल सरकार के कैसे भागीदारी करते हैं, तो ये सारी चीज़ आप बता सकते हैं बहुत ही आसानी से। अब धर्मनिरपेक्षवाद क्या अर्थ बताइए, तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है। धर्मनिरपेक्ष का मतलब समझ रहे हैं, यानी सेकुलरिज्म है ना कंट्री। तो देखिए अगर बात किया जाए तो जहाँ आपका कई मतलब कई धर्म के लोग हो, बहुत सारे धर्म हो, लेकिन यहाँ कहीं भेदभाव ना हो, ठीक है। तो आपको बता दे कि देखिए यही जो है बच्चों अनेक मतों का, मतों को जो मानने वाला भारत के लोगों की एकता और उनमें बंधुत्वता स्थापित करने के लिए संविधान में धर्मनिरपेक्ष राज्य का आदर मतलब आदर्श रखा गया है। जैसे कि अपना भारत एक क्या धर्मनिरपेक्ष देश है, जहाँ अलग अलग जाति अलग अलग भाषा और अलग अलग धर्म के लोग रहते हैं, लेकिन फिर भी यहाँ बच्चों क्या है, एकता और भाईचारा नज़र आ रहा है, ठीक है। उसके बाद बात किया जाए, इसका अर्थ क्या है कि राज्य के सभी धर्मों की समान रूप से रक्षा करेगा और स्वयं जो है बच्चों किसी भी धर्म को जो है राज्य के धर्म के रूप में नहीं मानेगा, ठीक है। यानी कोई भी जो है धर्म अपना जो है मतलब राज्य के धर्म के रूप में नहीं मानेंगे कोई भी व्यक्ति, है ना। तो ये है बच्चों क्या धर्म निरपेक्ष है, है ना, सभी का धर्म का आदर करना, है ना। कोई भी जो है देश ऐसा नहीं कि आप जो है किसी को ज़बरदस्ती जो है बच्चों अपना धर्म जो है मना सकते हैं, ये नहीं है अपना कंट्री में ऐसा जो बच्चों संविधान में कहीं नहीं है, ठीक है। चलिए उसके बाद राज्य के धर्म में इस निरपेक्ष को जो है बच्चों उद्देश्य के निष्ठ रूप से जो है क्या उद्देशिका का संविधान में बयालीसवां संविधान जो बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा जो पंथ निरपेक्ष शब्द है स्थापित करके जो सुनिश्चित किया गया है बच्चों। तो ये आपका जो धर्मनिरपेक्ष का अर्थ अगर आपसे पूछेंगे तो बहुत ही आसानी से बच्चों आप जो है जवाब दे सकते हैं। ये सभी जो है पॉइंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो उम्मीद है कि आपको इन चीजों को समझ में आ जाना चाहिए। अब बात करते हैं स्वतंत्र के समय भारत के समक्ष कितने चुनौतियाँ थे। देखिए जब स्वतंत्र अपना भारत जब पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को आजादी हुई तो उस टाइम जब अपने भारत के पास ना बहुत तरह की चुनौतियाँ था, जिसमें तीन महत्वपूर्ण चुनौती आपको बता रहा हूँ, जिसमें एकता के सूत्र में सबको एक साथ जो है बाँध रख, बाँध रखना, उसका लोकतंत्र की स्थापना करना, समाज में मूलक विकास करना। तो ये जो है तीन बहुत बड़ा समस्या था और ये तीनों समस्या को बच्चों जाने के लिए बहुत बड़ा कड़ी स्टेप जो है लिए थे, है ना। तो देखिए बहुत बड़ा ये समय ये था जब उन्नीस सौ सैंतालीस में अपना भारत स्वतंत्र हुआ था, भारत के समक्ष जो है मुख्य तौर पर तीन जो है निम्नलिखित चुनौती थी जो मैंने आपको बताया। पहला अगर बात किया जाए एकता के सूत्र में बांधना, आपको पता होगा अपना भारत में जो है बहुत तरह के जो है लोग है, है ना, अलग अलग धर्म, अलग अलग जाति, अलग अलग भाषा के लोग थे, लेकिन सबको एक साथ लेकर के चलने का काम था, ठीक है, है ना। तो ये वाला मतलब क्या थे, तो बहुत बहुत बड़ा चुनौती था इसको करना, ठीक है। उसका दूसरा चुनौती क्या था बच्चों, है ना, लोकतांत्रिक व्यवस्था स्थापित स्थापना करना, लोकतंत्र की स्थापना करना, है ना। स्वतंत्र भारत के समक्ष दूसरी चुनौती लोकतंत्र को कायम करने की थी बच्चों, है ना, ताकि मतलब कोई एक जो बच्चों यानी कोई शासन ना करे, राजतंत्र ना हो, ठीक है, लोकतंत्र हो, है ना, गणतंत्र हो अपना देश। तो ये जो ये बहुत बड़ा चुनौती था। उसका समाज मूलक विकास, यानी समाज का विकास कैसे हो, कल्याण कैसे हो, development keeping in view welfare of the society. तीसरी चुनौतियां थी बच्चों ये कि अपना सोसाइटी का जो हम लोग विकास कैसे करें जिससे समूचे समाज का भला होता हो, ना कि कुछ वर्गों का या क्लास का, ठीक है, ना कि कोई बड़ा पूंजीपति या किसी लोगों का जो भला हो। तो ये सबसे बड़ा बच्चों चुनौतियां था। ये तीन चुनौतियां का सामना करने का करने को पड़ा था बच्चों। ये स्वतंत्र के समय भारत के जो समक्ष में कौन चुन, तीन चुनौतियां थी, एकता के समय बांधना, समाज में मौलिक विकास करना और क्या करना है, यानी समाज में मौलिक विकास, और आपका क्या हो जाएगा तीसरा लोकतंत्र की स्थापना करना। अब बात करते हैं राजनीतिक राजतंत्र एवं गणतंत्र क्या होता है। देखिए राजतंत्र कोई राजा के द्वारा बच्चों सरकार का जो है मतलब शासन चलाना, ठीक है, और गणतंत्र में कोई जो हम लोग यानी जो नागरिक के द्वारा यानी जो पब्लिक के द्वारा यानी किसी एक यानी किसी एक को जो अपना नेता चुन करके यानी प्रतिनिधि चुन करके बच्चों देश को चलाते हैं तो उसे गणतंत्र कहते हैं। राजतंत्र की अगर बात किया जाए तो राजतंत्र और गणतंत्र में शासन के दो विभिन्न प्रणाली। राजतंत्र में एक ही विशेष व्यक्ति या शासन होता है, है ना, जो मैंने बताया ना जिसे राजा कहते हैं। जो राजतंत्र सदैव राजा का जो है महत्व होता है, यानी राजतंत्र क्या है, सदैव राजा का जो है महत्व होता है। गणतंत्र में देश के को एक सार्वजनिक मामला माना जाता है, यानी सरकार सरकारी माना जाता है। इसे शासन प्रणाली के प्रणाली में जो रा, रा, राज्य सत्ता के जनता के हाथों में होती है और संविधान एवं संविधान की राजनीतिक व्यवस्था भी दो महत्वपूर्ण व्यवस्था है, ठीक है। तो ये जो होता है राजतंत्र में क्या होता है, ये सब जनता के हाथ में होता है। अगर आपको पांच साल के लिए अगर आप अगर चुनाव जीत भी गए तो आप पांच साल तक ही राज कर सकते हैं। अगर आप पांच साल में सरकार अगर सही चलेगी आपकी तो आपको जो जिताया जाएगा, अगर आप सरकार सही नहीं चला पाएंगे तो आपको जो फिर से आपकी सरकार को गिरा दिया जाएगा। तो ये किसका हाथ में है बच्चों, ये ये पब्लिक का हाथ में है, ठीक है, ये जनता के हाथ में, ये कुछ भी कर सकता है, ठीक है। चलिए, इसलिए जो है अब्राहम लिंकन ने कहा था, हाँ, जनता के द्वारा जनता के लिए शासन, ठीक है। चलिए, तो ये चीज आपको पता होगा ना। चलिए, केंद्र केंद्र शासित राज्य क्या है बच्चों, है ना, सोलह नंबर क्वेश्चन। देखिए अब्राहम लिंकन का नारा किसको किसको याद है, आप लोग कमेंट करके बताइए। केंद्र शासित केंद्र शासित राज्य क्या है बच्चों, जो केंद्र के अधीन होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं बच्चों, केंद्र शासित। इसमें जो है डायरेक्टली जो है केंद्र का इसमें अधीन होता है, कोई राज्य का जो है इस पे अधीन नहीं होता है, ठीक है। तो अगर बात किया जाए, कोई हस्तक्षेप नहीं करता, लिखित संविधान वाले वाले देश संविधान के द्वारा जो है केंद्र एवं राष्ट्र के बीच जो है शक्ति का विभाजन कर दिया जाता है। केंद्र सरकार केंद्र केंद्र एवं राज्य एक दूसरे से शक्तियों का जो है अतिक्रमण नहीं कर सकते हैं। भारतीय संघ में अट्ठाईस राज्य है, है ना, स्वतंत्रता जो है प्राप्त अट्ठाईस राज्यों को, और केंद्र केंद्र उसका अतिक्रमण नहीं कर सकता है, केंद्र का कोई इसमें हस्तक्षेप नहीं कर सकता राज्य पर। और केंद्र शासित राज्य राज्य भारत का वह भाग होता है जो प्रथम केंद्रीय सरकार के अधीन होता है और राज्य के भांति जो है उसे स्वायत्तता प्राप्त नहीं होती है। भारत में वर्तमान में कितना है, आठ जो है केंद्र शासित प्रदेश है। इसमें राज्य जो है भागीदारी नहीं कर सकता है, ना केंद्र शासित प्रदेश जो है राज्य पर भागीदारी कर सकता है। तो ये तो आप लोगों को केंद्र शासित प्रदेश के बारे में समझ में आ रहा है, ठीक है। जो डायरेक्टली जो है, है ना, जो प्रत्यक्ष रूप से बच्चों यानी किसका होता है अधीन होता है, उसमें केंद्र का अधीन होता है, ठीक है। चलिए, तो अभी वर्तमान में कितनी वर्तमान में मतलब केंद्र शासित देश है, राज्य है आठ, आठ है, और राज्य जो कितना बच्चों अट्ठाईस राज्य है, ठीक है। तो ये चीजें आप लोग बहुत अच्छे से समझ रहे हैं। अब हम लोग चलते हैं बच्चों क्वेश्चन समझते हैं। जम्मू कश्मीर भारत का अभिन्न अंग है, कारण बताइए कैसे।
देखिए अगर बात किया जाए तो देखिए जम्मू कश्मीर भारत का अभिअंग है। कारण अगर बात किया जाए तो आंतरिक रूप से देखें तो भारतीय संघ में कश्मीर और की हैसियत को लेकर जो है बच्चों विवाद रहा है, यानी हमेशा जो है कश्मीर को लेकर के कुछ ना कुछ विवाद रहा है। जैसे कि आपको हाल ही में पता होगा 370 का धारा जो है 2019 में वहां हटा दिया गया था, है ना। अन्य राज्यों के जो बच्चों मुकाबले ज्यादा स्वायत्तता दी गई थी, है ना। अभी अन्य राज्यों के मुकाबले जो बच्चों जम्मू कश्मीर को जो है स्वायत्तता दी गई थी 370 धारा के मुताबिक। राज्य का अपना संविधान है और भारतीय जो है संविधान की सारी व्यवस्था जो है इस राज्य में लागू नहीं होती है, ठीक है बच्चों। किस पे, यानी जम्मू कश्मीर पर लागू नहीं होती थी, उसका एक खुद का जो है संविधान था, एक खुद का जो बच्चों झंडा भी था उन लोग का। संसद द्वारा जो बच्चों पारित जो है कानून इस राज्य में उसकी जो है सहमति से लागू हो सकते हैं। भारत सरकार ने पांच जो है पांच अगस्त 2019 को जो है धारा 370 को जो है समाप्त कर दिया था। कब, यानी पांच अगस्त पांच अगस्त 2019 को जो बच्चों धारा 370 को जो हटा दिया गया था और जम्मू कश्मीर जो है केंद्र शासित जो है प्रदेश का दर्जा प्राप्त कर पाया था, है ना। तो ये जम्मू कश्मीर जो बच्चों का यानी 2019 को जो है बच्चों क्या हुआ था, ये केंद्र शासित प्रदेश के रूप में इसको बना दिया था, ठीक है। 370 का संबंध अगर आपसे ऑब्जेक्टिव में पूछा जाता है कि 370 का संबंध किस राज्य से बच्चों, तो आपको बताना है क्या जम्मू कश्मीर से, ठीक है। तो चीजों को आपको समझते हुए चलना। अब संप्रभुता क्या है इन, इनको समझना है, है ना, जो काफी इंपॉर्टेंट है, है ना, हम लोग समझेंगे इन चीजों को। हम्म अगर बात किया जाए तो देखिए संप्रभुता क्या है बच्चों, अगर संप्रभुता की बात किया जाए तो संप्रभुता राज्य का एक आवश्यक तत्व होता है। इसके अभाव में राज्य की जो है कल्पना का निर्माण नहीं किया जाता है, इसके इसके अभाव में हम लोग कल्पना नहीं कर सकते राज्य का, ठीक है। अगर संप्रभुता का अर्थ है अगर कोई देश अपने अपने जो है आंतरिक और बाहरी मामलों के रूप में पूर्ण रूप से जो है स्वतंत्र और किसी विदेशी सत्ता या शक्ति के अधीन नहीं है, वह देश अपनी नीतियों को बनाने तथा उन्हें लागू करने में पूरी तरह जो है बच्चों स्वतंत्र है और किसी दूसरे के उसके आंतरिक तथा बाहरी जो है मामलों में कोई हस्तक्षेप नहीं है, ठीक है। तो ये आपका जो है बच्चों क्या है संप्रभुता है और इन चीजों को आप बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। अब बात करते हैं बच्चों क्या विविधता में एकता। फिर से मैं आपको बता रहा हूँ विविधता में एकता का जो है सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया था, पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा दिया गया था। क्योंकि क्यों दिया गया था, क्योंकि अपना भारत जो है अनेक धर्म, अनेक जाति, अनेक तरह के लोग जो बच्चों अपने भारत में निवास करते हैं, लेकिन यहाँ फिर भी जो है भाईचारा और एकता है, ठीक है। विविधता में एकता, एकता का सिद्धांत अर्थ एक राष्ट्र के अंतर्गत रहन सहन, भाषा, तौर तरीका, वेशभूषा, संस्कृति आदि अनेक बातों में भारी अंतर है। इन सभी के बावजूद, अंतर रहने के बावजूद फिर भी हम लोग एक जगह रहते हैं, है ना, एक भावना स्थापित करते हैं और भारत में लोगों के बीच जो है भारत भारी विविधता है, है ना, भारी विविधता है और फिर भी सभी लोग जो है राष्ट्रीय की भावना से ओतप्रोत होकर जो है एकता पर एकता रहते हैं। और देश के विभाजन के चलते भारत की विविधता में एकता जो सिद्धांत निश्चित रूप से जो प्रभावित हुआ है, है ना। परंतु जो है भारतीय संविधान द्वारा भी लोगों का जो है एक समान अधिकार एवं स्वतंत्रता प्रदान करने की जाने की विविधता में जो है एकता सिद्धांत स्थापित किया गया था बच्चों, ठीक है। तो ये समय आपको समझ में आ गया होगा बच्चों, विविधता में एकता क्या है, तो ये चीजों को आप बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। आगे देखिए बच्चों, लोकतंत्र में मतदान का क्या महत्व है। देखिए लोकतंत्र में जो है मतदान का बहुत बड़ा महत्व है, है ना।
हाँ, लेकर अपने कीमती मतदान का देखिए लोकतंत्र मतदान का महापर्व माना जाता है, है ना। मतदान का एक दिन को जो है कि बच्चों महापर्व माना जाता है, जिसमें सभी को जो है मतदान भाग लेकर अपनी कीमती मतदान मतदान या प्रयोग करते हैं और देश के प्रतिनिधि को जो हम लोग बच्चों क्या करते हैं, इससे जो है चुनते हैं, है ना। क्या करते हैं बच्चों, इससे हम लोग क्या करते हैं, देश के प्रतिनिधि को चुनते हैं। रुकिए एक मिनट, हाँ ये तो मैंने आपको बता दिया था, है ना, सॉरी एक मिनट आप लोग देखिएगा, सेलेक्ट हो गया है, ठीक है। चलिए तो देखिए बच्चों मैंने आपको क्या बताया, देखिए क्या होता है कि लोकतंत्र में मतदान का क्या महत्व होता है। देखिए लोकतंत्र में मतदान का बहुत बड़ा महत्व होता है, जो आप यानी अपना फ्यूचर को डिसाइड करते हैं। इसका मतलब क्या कहा जाता है, बहुत बड़े बड़े विद्वान कहा है कि एक मत जो है आपका यानी फ्यूचर डिसाइड कर सकता है, ठीक है। तो देखिए इसका बहुत बड़ा जो है मतलब भूमिका होता है, प्रतिनिधि को जो है चुनते हैं हम लोग, अपना मत देकर के बच्चों किसी एक अच्छे प्रतिनिधि को चुनते हैं जो सरकार चलाती है, ठीक है, चुनती है। और भारत, भारत क्या करता है, भारत जैसे दुनिया के लोकतांत्रिक देशों में मतदान का बहुत बड़ा जो है क्या बच्चों महत्व, और जो निम्नलिखित है जो मैं आपको बता सकता हूँ ये क्या क्या महत्व बच्चों, ये चीज आपको इसको हल्के में नहीं लेना, बहुत ही पॉइंट वाइज आप इसको लिखते चलिएगा, ठीक है, जो मैंने बहुत अच्छे से आपको समझाया है इसमें। मतदान देश की भविष्य तय करता है, ठीक है, मैंने बताया ना कि मतदान जो है देश का भविष्य को तय करता है। उसके बाद देखा जाए मतदान जनप्रतिनिधि का निर्वाचन कराता है, मतदान क्या कराता है, जनप्रतिनिधि का क्या कराता है, निर्वाचन कराता है। मतदान ही देश की सरकार तय करता है। मतदान के माध्यम से हम लोग जो है देश का जो है क्या सरकार को चुनते हैं, है ना, अच्छा है खराब जो भी है, हम लोग जो अप्रत्यक्ष रूप से जो बच्चों यानी सरकार चुनते हैं। मतदान देश में भ्रष्टाचार का रोक लगा सकता है। अगर आप अच्छे सरकार अगर चुनते हैं, अच्छे अगर सरकार की सर, अच्छे पार्टी की सरकार बनती है तो बच्चों हम लोग क्या यानी भ्रष्टाचार पर रोक लगा सकते हैं, है ना। जो करप्शन और ये तरह की जो अगर हम लोग पार्टी को चुनेंगे तो बस देश क्या होगा, देश खोखला ही होगा ना जी। तो मतदान नागरिक को देश के प्रति जो जागरूक करता है, मतदान ये जो है देश के प्रति जो है जागरूक करता है। तो ये समझ में आ रहा है बच्चों लोकतंत्र महत्व क्या है बच्चों, है ना। तो ये चीज बहुत अच्छे से I hope उम्मीद है कि समझ में आ गया होगा, है ना। अधिकारों, अधिकारों का प्राकृतिक सिद्धांत बताइए। हम्म, अब हम लोग चलेंगे <clears throat> तेईस नंबर क्वेश्चन को समझेंगे। ये आपका जो है किस था, हाँ बीस सॉरी मतलब इक्कीस नंबर क्वेश्चन को हम लोग देखेंगे, यानी अधिकारों का, का प्राकृतिक सिद्धांत बताइए। तो इन चीजों को आपको हम समझना है। देखिए अधिकारों का प्राकृतिक सिद्धांत के अनुसार जो है आधिकारिक प्राकृतिक या ईश्वर प्रदत्त है। तीन प्राकृतिक अधिकार है, जीवन जीने का अधिकार है, स्वतंत्र का अधिकार है बच्चों, संपत्ति का अधिकार है। तीन तमाम अधिकार बुनियादी अधिकारों से ही निकली है बच्चों। यह अधिकार का प्राकृतिक जो है सिद्धांत बताया गया है, है ना। ये तीनों जो है जीवन का अधिकार हो गया, संपत्ति का अधिकार हो गया, स्वतंत्र का अधिकार। इसको क्या कहा गया बच्चों, प्राकृतिक सिद्धांत का बताया गया है बच्चों, ठीक है। उसके बाद बात करें अगर हम लोग 22 नंबर क्वेश्चन, भारत में विविधता के लिए एकता क्या है और भारत में विविधता में एकता स्पष्ट करें। तो मैंने अभी तो आपको जस्ट बताया, भारत में विविधता का एकता का अर्थ भारत में विशाल देश है जहां पर रहन सहन, भाषा, तौर तरीका, सबका वेशभूषा, संस्कृति आदि सबका अनेक है। बातों में भारी अंतर के बावजूद भी इसमें एकता एवं भावना का अंतर स्पष्ट हमारी पहचान है। देश में विभाजन के चलते भारत में विविधता में एकता का सिद्धांत निश्चित रूप से प्रभावित हुआ है, लेकिन अभी भी असमकता समक समकता समाप्त हो जाएगा। स्वतंत्र के बाद जो है सांप्रदायिक अंग को यदि नहीं बुझा जाए तो सदियों से पुरानी भारत में विविधता में एकता का सिद्धांत जो समाप्त हो जाएगा। आज जैसे अभी आपका वर्तमान में अभी जिस तरह का अपना देश में स्थिति है बच्चों, अगर इस तरह का अगर चलता रहा तो आने वाले पांच साल में बच्चों ये देश में जो है विविधता में एकता का उदाहरण का हम लोग जो है संकल्पना नहीं दे सकते हैं। लेकिन कुछ कुछ चीज लोग हैं ऐसे, ठीक है, जो हर धर्म में पाए जाते हैं, है ना, तो ऐसे लोगों से हम लोग तुच्छ लोगों से बचना चाहिए हमें और आपको। तो आज तक जिस हैसियत से अंतर्राष्ट्रीय जगत में हम अपना पहचान बनाए हैं कि विविधता में एकता का, तो बच्चों हम लोग का इस तरह जो है संभव नहीं है अगर हम लोग अभी जिस तरह का जो हालात चल रही है, ठीक है, तो इस तरह हम लोग जो बच्चों अपना देश को जो है उच्च स्तर पर लेके नहीं जा सकते। अब प्रत्यक्ष प्रजातंत्र क्या होता है बच्चों? प्रत्यक्ष प्रजातंत्र मतलब क्या होता है कि अगर देश का कोई भी अगर फैसला हो, कोई भी कार्य हो, तो उसमें क्या होता है बच्चों, है ना, कि वो सब जो है नागरिक से यानी ओपिनियन लेकर के बच्चों उसमें स्टेप ले सकता है। लेकिन अप्रत्यक्ष में क्या होता है कि हम लोग जो है सरकार द्वारा चुने जाते हैं, जो प्रतिनिधि हम जो चुनते हैं वही प्रतिनिधि अगर जो है मेरे लिए अच्छा है या खराब है वो वही डिसाइड करते हैं, ठीक है। लोकतंत्र में, लोकतंत्र में शासन प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से होता है। जब लोग प्रत्यक्ष रूप से शासन के कार्य में सार्वजनिक मामले में नीति निर्माण भागीदारी है निभाते हैं और अपने सहमति या असहमति या यह प्रत्यक्ष जो प्रजातंत्र कहलाता है, ठीक है। जो अपने सहमति या असहमति से बच्चों यानी जो हम लोग क्या जो भी चीज का निर्णय लेता है तो उसी को बच्चों प्रत्यक्ष प्रजातंत्र कहा जाता है। एक ऐसा देश है स्विट्जरलैंड जहां बच्चों ये जो है प्रत्यक्ष प्रजातंत्र है, है ना। प्राचीन भारत में लिच्छवी गणराज्य चाहे चीन, रोम, यूनान प्रत्यक्ष जो है प्रजातंत्र प्रचलित था। प्रत्यक्ष प्रजातंत्र में जनसंख्या वाले छोटे आकार वाले राज्य में ही संभव है। ये बहुत छोटे वाले, छोटे जो जनसंख्या वाले राज्यों में ही जो बच्चों यह प्रत्यक्ष प्रजातंत्र बच्चों संभव है। तो ये चीजें आप बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। हाँ, राज्य ही संभव है। वर्तमान में स्विट्जरलैंड की एक कुछ कैंटनों में जो प्रत्यक्ष प्रजातंत्र देखने को मिलता है। सिर्फ जो कहाँ पे बच्चों स्विट्जरलैंड एक देश है जहां पर जो ये जो अभी देखा जाता है, ठीक है। चलिए अब देखिए नागरिक स्वतंत्रता क्या है बच्चों, इनको आप बहुत अच्छे से समझना है, है ना। तो नागरिक स्वतंत्रता की अगर बात किया जाए बच्चों तो ये क्या होता है। देखिए अगर नागरिक की अगर स्वतंत्रता क्या है तो नागरिक स्वतंत्रता का वह स्वतंत्रता है जो व्यक्ति के समाज और राज्य के जो है सदस्य के रूप में प्राप्त होती है। नागरिक स्वतंत्रता का गारंटी राज्य देता है। यह नागरिक स्वतंत्रता का गारंटी कौन देती है? राज्य देती है, ठीक है, जिसमें किसी राष्ट्र के नागरिक उनकी जीवन यापन के लिए देश को जो है सुचारू रूप से चलाने के लिए महत्व अधिकार देने दोनों नागरिक स्वतंत्र है, जिसे देश में नागरिक को स्वतंत्रता रहती है और वह देश के लोकतांत्रिक देश में देश होता है, ठीक है। तो ये चीज आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया। अब हम लोग बात करते हैं राज्य और संघ शासित प्रदेश में अंतर स्पष्ट करें तो हम लोग जानते हैं कि भारत में कुल राज्य अट्ठाईस राज्य है, है ना। ये चीज आप लोग नोट कर लीजिएगा, अट्ठाईस कुल अट्ठाईस राज्य है। और आपको बता दें कि मतलब जो केंद्र शासित प्रदेश है वो आठ है, ठीक है, आठ है। केंद्र राज्य का जो राज्य सरकार इस पर अधीन होता है इस राज्य में, और केंद्र शासित में बच्चों केंद्र का होता है, ठीक है। तो ये चीजें आप समझ सकते हैं। जो उसमें राज्य जो है इस पर ये नहीं कर सकता है, राज्य जो है केंद्र शासित पर नहीं कर सकता है, केंद्र शासित राज्य पे नहीं कर सकता है, ठीक है। तो संघ शासित क्षेत्र, संघ शासित भारत का वह भाग है जो प्रथम केंद्रीय सरकार के अधीन होता है और राज्य के भांति जो है स्वायत्तता प्राप्त नहीं होती उसको, ठीक है। तो ये चीजें आप लोग बच्चों नोट कर लीजिएगा। संघ शासित की क्या विशेषता बच्चों, इन चीजों को आपको समझना है। देखिए संघ शासित की अगर बात किया जाए तो संघ शासित वह शासन है जो राज्य के जो है शक्तियां का विभाजन जो है संवैधानिक स्तर पर केंद्र और उसकी घटक इकाई के बीच होता है और संघवाद एक विचारधारा जो संघीय शासन की व्यवस्था होता है बच्चों, ठीक है। तो अगर बात किया जाए तो इसमें एक लिखित संविधान हो जाएगा, है ना, संविधान की सर्वोच्चता हो जाएगा, शक्तियां का विभाजन हो जाएगा, स्वतंत्र न्यायपालिका, है ना, दो स्तरीय सरकार, ठीक है। भा, भाषा नीति क्या है बच्चों, अब हम लोग समझेंगे। तो भारत में विविधता, विविधतापूर्ण देश है जहां पर जो है 114 से अधिक जो है प्रमुख भाषा का जो है प्रयोग होता है। इसमें इन सभी भाषाओं का प्रति आदर होना चाहिए, है ना। सब जो है बच्चों क्या मिलकर हमारी जो है भाषाई एकता को मजबूती प्रदान करना चाहिए, साथ ही इन्हें जो है विकसित होने की मदद में मदद करे। और भारतीय संविधान में प्रमुख भाषाओं का जो है समाहित किया गया है, जैसे कि हिंदी, अंग्रेजी, बंगला, है ना, तेलुगु, कन्नड़ आदि, ये सभी जो बच्चों है ना भारत संविधान का 22वां भाग का वर्णन मिलता है, ठीक है। यही भाषा नीति है जिससे जो है अपना राष्ट्रीय एकता को जो है सबल बनाया रखा जा सकता है, ठीक है। तो बच्चों ये आपका भाषा नीति है, ये चीज आप बहुत अच्छे से समझेंगे, है ना। अब लास्ट और अंतिम क्वेश्चन, लोकसभा में विपक्ष का नेता का क्या कार्य होता है? मैंने आपको बताया था ना कि विपक्ष का नेता का कार्य होता है क्या, एक आईना होता है, है ना। सरकार का जो विपक्ष का नेता, विपक्ष का नेता क्या होता है, सरकार का आईना होता है। जो वो, वो क्या दिखाते हैं, कमियां दिखाते हैं। विपक्ष का क्या काम होता है, कमियां यानी ढूंढ के उसको दिखाना, है ना। ये जो है विपक्ष बहुत बड़ा जो है, विपक्ष का कार्य बहुत बड़ा देश के लिए है, है ना। तो ये चीज आप बहुत अच्छे समझ समझ में आ, आ गया होगा। अब मैं आपको बता दूं कि विपक्ष, अभी आपको पता है ना वर्तमान में अभी विपक्ष का नेता कौन है, राहुल गांधी जी है। तो यह है, इसी को कहा जाता है विपक्ष, यानी जो सरकार, जो वर्तमान सरकार जो चलती है उसको जो है क्या होता है, नहीं उसका आईना होता है, उसको दिखाना होता है, है ना, नजरिया देना पड़ता है कि यहाँ आपका काम नहीं होता है, तो वो उस तरह का जो है क्या मतलब ऑब्जेक्शन लगा सकता है बच्चों। ये जो होता है किसका काम होता है, ये विपक्ष का नेता का काम होता है। तो बच्चों ये चीजें, उम्मीद है कि ये चीजें आप लोगों को, सभी बच्चों को समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो बच्चों हम लोग चलिए यहीं तक आज के क्लास को एंड करते हैं। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। और प्लीज आप लोग ज्यादा से ज्यादा शेयर किया कीजिए, जो बच्चे आप लोग नए आए हैं चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए यहीं तक आज के क्लास को हम लोग एंड करते हैं। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।